हेलो दोस्तों, welcome to main point study. So यार, बहुत सारे बच्चों ने मेरे को बोला कि सर शॉर्ट नोट्स बनाओ, इतने शॉर्ट कि हमें लर्न करने में कोई भी दिक्कत ना हो और पूरे के पूरे चैप्टर के अंदर जितने भी टॉपिक्स है वो सारे के सारे इसमें कवर हो। तो मैंने कहा ठीक है, चैलेंज एक्सेप्टेड। और मैंने पूरा का पूरा चैप्टर सिर्फ और सिर्फ, जैसे पावर शेयरिंग आप देख ही रहे हो, पूरा का पूरा चैप्टर मैंने एक डेढ़ पेज में निपटा दिया है, ठीक है, उससे आगे कुछ भी नहीं है। एंड ये रिवीजन नोट्स नहीं है, ठीक है, पहले क्लियर कर दूँ, ये रिवीजन नोट्स नहीं है, पूरा का पूरा चैप्टर इसके अंदर कवर है, समझ रहे हो। और मैं बाकी चैप्टर की भी ऐसे वीडियो बनाने वाला हूँ, तो अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया और बेल आइकन नहीं दबाया है तो दबा दो यार, क्योंकि MAIN POINT STUDY की जरूरत आपको बाद में भी पड़ने वाली है, ठीक है। तो हम चैप्टर शुरू करते हैं पावर शेयरिंग। अब पावर शेयरिंग का मतलब क्या होता है? पावर डिवाइड करना। पावर डिवाइड क्यों करना? देखो, एक कंट्री के अंदर बहुत ही अलग अलग टाइप के लोग रहते हैं, अलग अलग रिलीजन के लोग रहते हैं, अलग अलग कल्चर के लोग रहते हैं। तो अगर एक रिलीजन के लोगों के पास ज़्यादा पावर हो और दूसरे रिलीजन के लोगों के पास कम पावर हो, तो कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में लड़ाई हो सकती है और कंट्री के अंदर सिविल वॉर हो सकता है। तो इसलिए पावर शेयरिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस चैप्टर के अंदर हम दो कंट्रियों के बारे में पढ़ेंगे, एक का नाम है बेल्जियम और एक का नाम है श्रीलंका। बेल्जियम के अंदर भी यही प्रॉब्लम थी, ठीक है, दो आ, सोशल ग्रुप के बीच में लड़ाई हो रखी थी, बट उन्होंने अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया। और श्रीलंका में भी सेम प्रॉब्लम थी, बट उन्होंने अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं किया और इसी वजह से वहाँ पर सिविल वॉर हो गई और बहुत सारे लोग मरे, ठीक है। तो आइए हम शुरू करते हैं। तो अगर बेल्जियम की बात करें, ठीक है, जहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व कर ली गई थी पावर शेयरिंग की, उसकी बात करें तो एक छोटी सी कंट्री है यूरोप के अंदर है, जो इसका जो एरिया है वो हरियाणा से भी छोटा है। और अगर बात करूँ ये किस किस कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर करता है, तो वो करता है नीदरलैंड, फ्रांस, जर्मनी और लग्जमबर्ग। स्पेलिंग गलत लिखी है, L U X E M B O U R G होगा, ठीक है। इसकी पॉपुलेशन सिर्फ और सिर्फ वन करोड़ है। अगर बात करें एथनिक कंपोजिशन की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है, तो मैं आपको बता दूं, आपको पिक्चर दिख रही होगी कि बेल्जियम के अंदर दो बड़े बड़े रीजन है, एक तो फ्लेमिश रीजन है, ठीक है, और एक वलोनिया रीजन है। अगर मैं बात करूँ फ्लेमिश रीजन, तो फ्लेमिश रीजन में 59% पॉपुलेशन रहती है और वो ज़्यादातर पॉपुलेशन जो है डच बोलती है, ठीक है। एंड अगर बात करूँ मैं 40% की, तो वो वलोनिया रीजन में रहते हैं और जो कि फ्रेंच बोलते हैं, और जो 1% बचे वो ज़्यादातर जर्मन बोलते हैं, ठीक है। अब हमें क्या समझ आया कि पूरी कंट्री के अंदर जो मेजोरिटी है वो डच की है, बट अगर बात करें बेल्जियम की कैपिटल की, जिसका नाम है ब्रुसेल्स, तो वहाँ पर जो है फ्रेंच की मेजोरिटी, यानी 80% जो फ्रेंच रहते हैं ब्रुसेल्स के अंदर, 20% डच स्पीकिंग है। तो इसकी वजह से जो भी रूल्स और रेगुलेशन बनते हैं, क्योंकि कैपिटल से ही रूल्स और रेगुलेशन बनते हैं, वो हमेशा फ्रेंच के फेवर में बनते हैं। तो कंट्री के अंदर डच की मेजोरिटी होने के बावजूद भी जो भी रूल्स और रेगुलेशन बनते हैं वो फ्रेंच के फेवर में ही बनते हैं। तो यहीं से होती है प्रॉब्लम की शुरुआत। प्रॉब्लम की शुरुआत क्या होती है? माइनॉरिटी जो फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटी है वो रिच और पावरफुल थी, और डच स्पीकिंग की बात करें तो उनको इकोनॉमिक और एजुकेशनल डेवलपमेंट बहुत बाद में मिला है, मच लेटर। इसकी वजह से टेंशन क्रिएट हो गई थी डच और फ्रेंच स्पीकिंग के बीच में। 1950s और 1960s में तो ये जो टेंशन है ये बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी।
ठीक है। एंड ये टेंशन हमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलती थी ब्रुसेल्स में, क्योंकि ऑब्वियसली आपको पता ही है कि ब्रुसेल्स में 80% लोग फ्रेंच रहते थे और 20% डच स्पीकिंग रहते थे, तो इसलिए उनके बीच में प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। अब उन्होंने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया, क्योंकि ऑब्वियसली बात अगर वो सॉल्व नहीं करते तो इन दोनों कम्युनिटी के बीच में, यानी फ्रेंच स्पीकिंग के बीच में और डच स्पीकिंग के बीच में लड़ाई हो जाती, वो ऐसा चाहते नहीं थे। तो इसलिए देखो उन्होंने क्या किया, आपको क्वेश्चन आएगा कि Belgium, what is explain the Belgium model, या आपको क्वेश्चन आ सकता है explain the accommodation of Belgium, यानी बेल्जियम ने अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया। बेल्जियम ने जो मॉडल अपनाया उसको बेल्जियम मॉडल कहा जाता है। एक तरीका अपनाया, उन्होंने क्या किया, 1970 से लेकर 1993 तक उन्होंने 4 बार अपनी कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया, यानी कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज किया ताकि जितने भी लोग रह रहे हैं ना बेल्जियम के अंदर वो पीसफुली रह सके, ठीक है। क्या क्या रूल्स और रेगुलेशन बनाए, देखो सबसे पहले तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये लिख दिया गया कि ब्रुसेल्स के अंदर, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट जहाँ भी है, ब्रुसेल्स के अंदर है ना सेंट्रल गवर्नमेंट, वहाँ पर जितने डच स्पीकिंग मेंबर है ना उतने ही फ्रेंच स्पीकिंग मेंबर होंगे, ठीक है, ये बोल दिया गया। सेकंड पॉइंट ये बोला कि कोई भी सिंगल कम्युनिटी इंडिविजुअल फैसला अकेले नहीं ले सकती, यूनिलैटरली नहीं ले सकती, उसे दूसरी कम्युनिटी की बात सुननी पड़ेगी, उसके साथ कंसल्ट करने के बाद ही किसी नतीजे पर पहुंचा जाएगा। तीसरा पॉइंट ये बोल दिया गया कि अब जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है ना वो सेंट्रल गवर्नमेंट की बातें नहीं सुनेगी, उसकी मर्जी है, जो अगर स्टेट गवर्नमेंट कुछ और फैसला लेना चाहे तो वो ले सकती है, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट को खुली छूट है। Okay, many power of the central government given to state government of the two region of a country, ठीक है। इसके अलावा क्या था कि apart from the central and the state government, third kind of government community government is elected by the people belonging to the one language. और इसके अलावा स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट तो थी थी, इसके अलावा एक कम्युनिटी गवर्नमेंट भी बना दी गई जो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी की लैंग्वेज पे रूल्स और रेगुलेशन बनाती थी। जैसे कि मान लो फ्रेंच स्पीकिंग है तो फ्रेंच स्पीकिंग के लिए एक फ्रेंच कम्युनिटी गवर्नमेंट बना दी, तो फ्रेंच से रिलेटेड जो भी इशू होते थे, लैंग्वेज से रिलेटेड जो भी इशू होते थे, कल्चर से रिलेटेड जो भी इशू होते थे, उन पे ये ध्यान देते थे और उनको सॉल्व करने की कोशिश करते थे, ठीक है। कम्युनिटी गवर्नमेंट डच के साथ भी सेम था और जर्मन के साथ भी सेम था। और उनको इलेक्ट करने वाले, जैसे मान लो मैं फ्रेंच कम्युनिटी को कौन इलेक्ट करेगा, सिर्फ और सिर्फ फ्रेंच लोग इलेक्ट करेंगे, ठीक है, ये समझ आ गया। बेल्जियम का मॉडल हमें थोड़ा कॉम्प्लिकेट लग सकता है बट एकदम सक्सेसफुल रहा है। और उसके बाद में कभी भी, यानी ये बेल्जियम मॉडल अपनाने के बाद में वहाँ पर कभी भी प्रॉब्लम नहीं आई है। और वहाँ पर इतनी पीस है कि जो यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर है ना वो भी ब्रुसेल्स के अंदर है। एक मार्क्स में क्वेश्चन आता है, मैंने पूरा चैप्टर क्लियर करवाया एक एक मार्क्स तक का। ओके, तो अगर हम बात करें अब श्रीलंका की, तो श्रीलंका अपनी ये जो पावर शेयरिंग की प्रॉब्लम था उसे सॉल्व नहीं कर पाया था, ठीक है। श्रीलंका के बारे में पता ही है आपको, वैसे तो एक आइलैंड कंट्री है, बिल्कुल ही हमारे तमिलनाडु से कुछ ही किलोमीटर दूर है, 2 करोड़ इसकी पॉपुलेशन है हरियाणा जितनी, और वहाँ पर डाइवर्स पॉपुलेशन रहती है, ठीक है। सबसे पहले तो बात करते हैं लैंग्वेज की, वहाँ पर 74% जो लोग हैं वो सिन्हाला स्पीकिंग है, ठीक है। 18% जो लोग हैं वो तमिल स्पीकिंग है, यानी दो ही मेजर लैंग्वेज बोली जाती है वहाँ पर। और 18% तमिल स्पीकिंग में से जो 13% लोग हैं वो श्रीलंकन तमिल है, यानी वो श्रीलंका में ही रहते थे, और 5% इंडियन तमिल है, यानी इंडिया के, आपको पता है इंडिया में भी तमिल लैंग्वेज बोली जाती है, तो वहाँ से गए थे श्रीलंका में बसने के लिए, ठीक है। मतलब वहाँ पर जो रहते हैं 5% जो लोग रहते हैं उनके जो एंसेस्टर थे, ठीक है, वो इंडिया से आए थे। ओके, 7% की बात करें तो वो क्रिश्चियन है एंड 1% अदर कम्युनिटी के लोग हैं, ठीक है। जो सिन्हाला स्पीकिंग है, ज़्यादातर जो, जो सिन्हाला लैंग्वेज बोलते हैं ना वो बुद्धिस्ट है, ठीक है। और तमिल लोग, तमिल लैंग्वेज बोलने वाले ज़्यादातर लोग हिंदू और मुस्लिम हैं, और जो क्रिश्चियन है वो तमिल भी बोलते हैं और सिन्हाला भी बोलते हैं। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई हो। अगर आपको नहीं हुई है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने अलग-अलग पार्ट में ये चैप्टर एक्सप्लेन करा है, आराम आराम से इत्मीनान से हर एक टॉपिक समझाया, तो वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं प्रॉब्लम इन श्रीलंका। श्रीलंका में प्रॉब्लम क्या थी? जैसे कि आपको साफ दिख रहा है कि वहाँ पर सिन्हाला स्पीकिंग जो लोग थे वो ज़्यादा थे, ठीक है। और मैं आपको बता दूँ श्रीलंका को है ना पहले सिलोन बोला जाता था, ठीक है, इंडिपेंडेंस से पहले। अगर मैं बात करूँ श्रीलंका की इंडिपेंडेंस की, तो श्रीलंका की जो इंडिपेंडेंस हुई थी वो 1948 में हुई थी, और इंडिपेंडेंस होने के बाद वहाँ पर जो डोमिनेंस था वो सिन्हाला कम्युनिटी का ही था गवर्नमेंट के अंदर भी। और गवर्नमेंट ने क्या करे, मेजोरिटेरियन मेजर लेना स्टार्ट कर दिया। अब ये मेजोरिटेरियन मेजर क्या होता है, जब हम सिर्फ और सिर्फ मेजोरिटी कम्युनिटी के बारे में सोचें और जो माइनॉरिटी होते हैं उसकी नीड और विशेष को साइड किनार कर दे, ठीक है, उसकी बात ना सुने, तो इसको मेजोरिटेरियन मेजर बोले जाते हैं। यानी अब जो सिन्हाला स्पीकिंग थे उन्होंने सिर्फ सिन्हाला लोगों के बारे में ही सोचना स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है सिन्हाला लोगों की गवर्नमेंट थी, तो सिन्हाला जो गवर्नमेंट थी उन्होंने सिर्फ और सिर्फ सिन्हाला कम्युनिटी के बारे में अच्छे अच्छे रूल्स और रेगुलेशन बनाए और तमिल को बिल्कुल डिसग्रेड कर दिया, ठीक है। क्या रूल्स और रेगुलेशन बनाए? पहला रूल तो यही बनाया कि सिन्हाला को ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया गया, ठीक है, और तमिल को साइड कर दिया गया, यानी ये बोला गया, और ये सारे के सारे लॉ बनाए गए थे 1956 में, ठीक है। क्या बनाया गया था? सिन्हाला को ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया गया क्योंकि यही ऑफिशियल लैंग्वेज है अब श्रीलंका की। दूसरा था कि गवर्नमेंट पॉलिसी हमेशा फेवर करती थी सिन्हाला एप्लीकेंट्स का यूनिवर्सिटी के लिए और साथ में गवर्नमेंट जॉब्स के लिए, यानी अगर कोई बंदा था जो सिन्हाला बोलता था तो उसको गवर्नमेंट जॉब में प्रेफरेंस वगैरह दी जाती थी, और अगर वो तमिल बोलता था तो उस पर इतना ध्यान नहीं दिया जाता था, ठीक है। साथ में Buddhist as a state religion promotion किया जाने लगा। आपको पता ही है ज़्यादातर जो सिन्हाला थे वो बुद्धिस्ट थे, तो बुद्धिज़्म का प्रमोशन किया जाने लगा एज अ स्टेट रिलीजन। ये बोला जाने लगा कि अब श्रीलंका का जो रिलीजन है वो बुद्धिज़्म है, ठीक है। और after all of these government measure one after one, यानी जब ये बहुत सारे मेजर लिए जा रहे थे ना, बहुत सारे स्टेप लिए जा रहे थे, गलत गलत स्टेप लिए जा रहे थे गवर्नमेंट के द्वारा, तो जो श्रीलंकन तमिल थे, जो तमिल लोग थे ना, वो अपने आप को एलियनेटेड या एलियनेशन जैसा महसूस करने लगे। उनको लगा कि यार ये हमारी कंट्री नहीं है, ठीक है। और उनके बीच में ये जो एलियनेशन वाली सोच थी ना वो बढ़ती जा रही थी, इंक्रीज होती जा रही थी, ठीक है। अब उन्होंने स्ट्रगल वगैरह किया, किन्होंने स्ट्रगल वगैरह किया? श्रीलंकन जो तमिल थे उन्होंने क्या किया उन्होंने, देखो सबसे पहले तो the Sri Lankan Tamil launch party, उन्होंने बहुत सारी पार्टी बनाई कि तमिल को भी एक ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया जाए और उनको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले जॉब में वगैरह में, ठीक है। बट उनकी डिमांड को हमेशा डिनाई कर दिया जाता था, ठीक है।
By nineties eighties nineties eighties के टाइम में क्या था, बहुत अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी बनी और उन्होंने डिमांड करी कि हमें एक इंडिपेंडेंट तमिल इल्म यानी एक अलग से स्टेट दे दो नॉर्दर्न और ईस्टर्न पार्ट ऑफ श्रीलंका। यानी अब हमें, उन्होंने इनके साथ इतना बुरा हो रहा था कि श्रीलंका के जो तमिल थे उन्होंने बोला कि यार हमें अब अलग स्टेट दे दो, ठीक है, हिस्से कर दो श्रीलंका के और हमें एक अलग स्टेट दे दो जहाँ पर सिर्फ तमिल को ही हम ऑफिशियल लैंग्वेज बनाएंगे और जो सिर्फ तमिलियन के लिए होगी, ठीक है। और इसकी वजह से जो कॉन्फ्लिक्ट था वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया और जो कॉन्फ्लिक्ट था वो सिविल वॉर के अंदर कन्वर्ट हो गया। सिविल वॉर यानी एक कंट्री के अंदर जब दो कम्युनिटी आपस में लड़ने लग जाती है ना तो उसे सिविल वॉर कहते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोग मारे गए, ठीक है, और इसकी वजह से तो श्रीलंका की सोशल, कल्चर और इकोनॉमिक जो लाइफ है वो भी बिल्कुल बैकवर्ड चली गई, यानी बहुत बुरी हालत हो गई थी, ठीक है। तो हमें समझ आया बेल्जियम से कि अगर आप पावर शेयरिंग करोगे तो आपकी कंट्री के अंदर यूनिटी रहेगी, और श्रीलंका से हमें ये समझ आया कि पावर शेयरिंग अगर नहीं करोगे तो आपका देश बहुत ख़राब बन सकता है, आपके देश में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है, कंट्री में कॉन्फ्लिक्ट बढ़ सकता है और सिविल वॉर हो सकती है। अब क्वेश्चन ये आता है why reason why power sharing is desirable. Important question है मोस्ट, क्योंकि पाँच नंबर का डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि ये बताओ कि पावर शेयरिंग क्यों इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो दो रीज़न है, एक तो पोटेंशियल प्रूडेंशियल रीज़न और दूसरा है मोरल रीज़न। याद रखना पोटेंशियल को प्रूडेंशियल रीज़न भी बोला जाता है, ये मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि एग्जाम में कभी कभार क्वेश्चन आ जाता है इससे रिलेटेड, तो कंफ्यूज मत होना, प्रूडेंशियल रीज़न को पोटेंशियल रीज़न भी कहा जाता है। अब देखो पहली बात तो अगर हम पावर शेयरिंग करेंगे ना तो उससे क्या होगा, reduce the possibility of conflict between the two social group. जैसे हमने देखा बेल्जियम के अंदर पावर शेयरिंग की गई, जिसकी वजह से जो फ्रेंच कम्युनिटी और जो हमारी डच कम्युनिटी है उनके बीच में झगड़ा खत्म हो गया, पॉसिबिलिटी तो जो थी झगड़े की वो कम हो गई। नेक्स्ट है कि power sharing is good way to ensure the stability of political order, यानी पॉलिटिकल ऑर्डर में भी स्टेबिलिटी बनी रहती है, यानी गवर्नमेंट पे भी उंगलियां नहीं उठती। जैसे कि हमने देखा श्रीलंका में जब तमिल के साथ बहुत बुरा हो रहा था तो उन्होंने गवर्नमेंट पे उंगली उठाना स्टार्ट कर दिया और बोला कि हमें एक अलग कंट्री दे दो। तो अगर पावर शेयरिंग कर देते तो लोग गवर्नमेंट पे भी सवाल नहीं उठाते और पॉलिटिकल ऑर्डर को भी मानते रहते, ठीक है। नेक्स्ट है कि imposing the will of majority community over the other may look attractive option in the short run but long run it undermines the unity of the nation. यानी मेजॉरिटी मेजर लेना या मेजॉरिटी के ही लिए रूल्स और रेगुलेशन बनाना शॉर्ट टर्म में तो बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। पहले तो जो श्रीलंका के जो सिन्हाला थे वो तो बड़े खुश हुए होंगे, उनको तो उनकी तो बल्ले बल्ले हो गई होगी कि यार हमारे लिए अच्छे अच्छे रूल्स बन रहे हैं। बट लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो श्रीलंका के जो तमिल थे अब उन्होंने एक अलग से कंट्री की मांग कर दी थी, यानी यूनिटी जो थी नेशन उसको बहुत खतरा था, ठीक है। तो यानी शॉर्ट रन में बेशक ये मेजॉरिटी कम्युनिटी के लिए काम करना अच्छा हो सकता है, बट ये लॉन्ग रन में बिल्कुल अच्छा नहीं है। अब बात करते हैं मोरल रीज़न की। पहला तो है कि पावर शेयरिंग इंपॉर्टेंट है क्योंकि power sharing is the spirit of democracy. जहाँ जहाँ डेमोक्रेसी है वहाँ पर पावर शेयरिंग होनी चाहिए। ये इसका एक मार्क्स में आ सकता है कि इसको डिफाइन करो, ठीक है।
And a democratic rule involves sharing power with those affected by its exercise and who have live with its effect. तो पावर शेयरिंग उन लोगों के बीच में की जानी चाहिए जिन, जैसे ऑब्वियस सी बात है, अगर मान लो मेरे डिसीजन से कोई अफेक्ट हो रहा है तो मेरे को उसको भी पावर शेयरिंग देनी चाहिए, उसको उसके साथ भी पावर शेयर करना चाहिए। तो यही लाइन लिखी है। एंड नेक्स्ट पॉइंट ये है कि people have right to consult on the various issue. अगर दूसरे बंदे को आप पावर ही नहीं दोगे तो वो कंसल्ट कैसे करेगा, ठीक है। तो इसलिए अगर आप चाहते हो कि सारे के सारे लोग डिसीजन मेकिंग में पार्ट ले तो आपको उनको पावर देनी पड़ेगी। Last and most important question इस चैप्टर के अंदर से कि फॉर्म ऑफ पावर शेयरिंग, आप चेक कर सकते हो, सारे के सारे टॉपिक कवर हैं, ठीक है। बस एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इस चैप्टर के अंदर अकोमोडेशन ऑफ बेल्जियम है ना, बाद में दे रखा था, मैंने पहले लिख दिया क्योंकि पहले पूरा बेल्जियम का केस समझाया फिर पूरा श्रीलंका का, ठीक है। Next and most most important question जो है इस चैप्टर में से वो ये है कि फॉर्म ऑफ पावर शेयरिंग, यानी पावर शेयरिंग हम कैसे कैसे कर, कर सकते हैं। सबसे पहले तो हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर, यानी बराबर बराबर ऑर्गन, यानी जो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन है जो सेम लेवल पे है उनके अंदर पावर को डिस्ट्रीब्यूट कर दो, ठीक है। Power is shared among the different organ of the government such as legislature, executive and judiciary. आपको पिक्चर दिख रही होगी, ठीक है। उनके बीच में पावर बांट दो, क्योंकि अगर जुडिशरी कोई गलत करेगी तो लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव उसको बोलेंगे, और अगर एग्जीक्यूटिव कुछ बुरा करेगी तो जुडिशरी और लेजिस्लेचर उसको बोलेंगे। तो इसका मतलब है कि हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन कर दो पावर का, ठीक है। जो सेम ऑर्गन है ना, जो सेम पावर वाले ऑर्गन है उनके अंदर पावर बांट दो, ठीक है। नेक्स्ट है कि federal division of power. Federal division of power का मतलब है कि आप क्या करो, power can be shared among the different level. जैसे यूनियन गवर्नमेंट में पावर बांट दो, फिर स्टेट गवर्नमेंट में पावर बांट दो, फिर लोकल गवर्नमेंट में पावर बांट दो, जैसे कि इंडिया में होता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि कम्युनिटी गवर्नमेंट भी हम पावर को शेयर कर सकते हैं कम्युनिटी गवर्नमेंट में भी, यानी अलग अलग जो रिलीजन और सोशल ग्रुप होते हैं उनके बीच में भी हम पावर बांट सकते हैं। पावर में also be shared among the different social group such as religious and linguistic group, जैसे कि हमने बेल्जियम में देखा था। नेक्स्ट है कि power sharing between the political party, pressures group and movement, यानी आप पॉलिटिकल पार्टीज में और प्रेशर ग्रुप में और मूवमेंट को भी आपको पावर देनी चाहिए ताकि such competition such competition that power does not remains in one hand. यानी देखो ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको पावर नहीं होगी कि आप अपनी गवर्नमेंट पे सवाल उठाओ तो कहीं ना कहीं वो मनमानी करने लग जाएगी। तो इसलिए पॉलिटिकल पार्टीज़ में और प्रेशर ग्रुप्स में और मूवमेंट में भी पावर को डिस्ट्रीब्यूट किया जाने चाहिए जाना चाहिए। अब एक चीज़ मैं और बता दूं, हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर क्यों किया जाता है? ताकि चेक और बैलेंस रहे। देखो अगर जुडिशरी कुछ गलत करता है तो लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव इसको बोलेंगे, यानी उस पर चेक रखेंगे और पावर को बैलेंस करेंगे। तो ये चीज़ थी जो मेरे को बतानी थी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी और अगर अभी तक अगर आप वीडियो देख रहे हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मेरे दूसरे चैनल का भी लिंक दे रखा है, INSTAGRAM और फेसबुक का भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नोट्स का लिंक आपको इस बार नीचे डिस्क्रिप्शन में नहीं मिलेगा, उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। टेलीग्राम एक ऐप है, मैंने नहीं बनाई, ठीक है, वो पहले से ही है, बहुत अच्छी ऐप है।
आप उसको डाउनलोड करो प्ले स्टोर से, कोई दिक्कत नहीं है यार, कोई भी उसमें प्राइवेसी का इशू नहीं है, जैसे व्हाट्सएप है वैसे टेलीग्राम है, उसको डाउनलोड करो एंड उसके बाद आप main point study class 10th या टेंथ लिख दो, आप ज्वाइन हो जाओगे। नहीं तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है, डाउनलोड करने के बाद टेलीग्राम साइन अप वगैरह होने के बाद आप उस पर क्लिक करो, आप सीधा का सीधा ग्रुप में आ जाओगे और आपको सारे के सारे नोट्स मिल जाएंगे। ओके एंड यार अगर आप मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो, ठीक है, क्योंकि मैं आपको बता दूं मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं है, आप मेरे को सपोर्ट करना चाहते हो और चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो तो Paytm का नंबर दे रखा है, आप उस पर सपोर्ट कर सकते हो अगर आप कैपेबल हो तो, क्योंकि मेरे लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा है चैनल को अब मैनेज करना, और शायद अगर ऐसे चलता रहा तो आगे आपके पास शायद वीडियो ना आए, ठीक है। तो I hope कि आप मेरे को सपोर्ट करोगे। नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून, नेक्स्ट चैप्टर के लिए स्टे ट्यून। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।